मिथुन रासी बालों का आने बाला दिन यानी की इग्यार हमार्च दोहजियार एकिस का दिन कैसा बीतेगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने बाला हूँ इग्यार हमार्च दोहजियार एकिस के पंच्यांग के बारे में आज तिथी है त्रियो दसी नक्षत्र है धनिष्ठा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है गुरू बार आज के दिन सुर्य उदे का समय है 6.36 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 6.26 मिनट में रितू है वसंत आज का दिन काल है इग्यार घंटे पचास मिनट 48 सेकेंड का महिना है फाल गुन आज के दिन सुभ शमय सुरू होता है बारह बज के 10 मिनट पीएम से बारह बज के 40 मिनट पीएम तक अशुभ काल सुरू होता है दस बज के 33 मिनट पीएम से इग्यार बज के 20 मिनट पीएम तक राहु काल सुरू होता है दो बज के पीएम से तीन बज के 29 मिनट पीएम तक दिसा सुल है दक्छिन दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस विडियो के अंत में आपके आने बाले शमय का अनोखा तोटका भाग्यसाली रंग एबं भाग्यसाली आंक है तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने बाला शमय बिहतर एबं सांदार हो सके मित्रों शबसे पहले मैं आपसे बात करने बाला हूँ आपके धन समपती आपके आर्थिक जीवन के बारे में मित्रों आने बाले शमय में आपका आर्थिक जीवन सामान्ने होगा न जयादा बिहतर न जयादा खराब दोस्तों आने बाले समय में यदि आप कहीं भी धन संपती का निबेस करना चाहते हैं तो निबेस करने से पहले आपको किस फिल्ड में जाना है, कहां निबेस करना है उस काम के बारे में आपको शाड़ी बातें पता करनी होगी क्योंकि आपके आने बाले समय के लिए यह बहुत जयादा जरूरी एबम आबस्यक है दोस्तों आने बाले शमय में यदि आपके घर पडिवार आपके पडिवारिक जीवन की बात करें तो घर पड़िवार के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत जयादा बिहतर एबं सांदार होगा आने वाले शमय में आपके घर बालों का साथ आपके घर बालों का सपोर्ट आपको बहुत जयादा मिलेगा मित्रो आने वाले शमय में यदि आपके प्रेम शम्बंध की बात करें तो प्रेम शम्बंध के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानने से बहुत जयादा नीचे है मित्रो आने वाले शमय में यदि आप अपने प्रेम संबंध की सुरुआत करना चाहते हैं तो अपने संबंध की सुरुआत करने से पहले आपको ये पता करना चाहिए कि जिस बिक्ती के साथ आप अपने संबंध की सुरुआत करना चाहते हैं क्या वो बिक्ती किसी के साथ संबंध में है या नहीं है ये साड़ी बातें पता करने के बाद ही आपको अपने संबंध की सुरुआत करनी चाहिए क्योंकि आपके आने वाले समय के लिए यह बहुत जियादा जरूरी एबम आबस्यक है तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले शमय में आपके लिए अनोखा तोट का भाग्यसाली रंग एबम भाग्यसाली अंक क्या है मित्रो आने बाले शमय में आपके लिए भाग्य साली रंग है भुरा एबम सलेटी आपके लिए भाग्य साली अंक है नौ यनी की नाइन मित्रों आने वाले शमय में अपने समय को बिहतर एबम सांदार बनाने के लिए आपको हनुमान जी बजरंग बली की पूजा करनी चाहिए यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला शमय बहुत जयादा बिहतर एबम सांदार होगा तो मित्रों आगे बठने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें एबम इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद